नमस्ते एंड हैप्पी रक्षाबंधन। आज मैं शेयर करने जा रही हूँ चावल की मीठी मीठी सी और झटपट से बनने वाली खीर की रेसिपी। वैसे तो त्योहारों में हम लाखों मिठाइयाँ खरीद लें, लेकिन जब तक खीर नहीं बनती है तो खाना और त्यौहार दोनों ही अधूरा रहता है। तो चलिए फिर इस मज़ेदार सी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो यहाँ पर मैंने एक चौथाई कप के लगभग छोटे वाले चावल लिए हैं। वैसे आप बासमती चावल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जो छोटे वाले चावल रहते हैं ना, जो टूटे हुए चावल रहते हैं, खीर का मज़ा उसमें ही आता है। तो हो सके तो आप ये वाले चावल का ही इस्तेमाल करें। तो यहाँ मैंने एक चौथाई कप का के करीब चावल लिया है। इसको बढ़िया तरीके से दो से तीन बार अच्छे तरीके से धो लेंगे, जिससे इसका जो स्टार्च है वो सारा निकल जाए। ये देखिए, मैंने इसको अच्छे से दो तीन बार धो लिया है और ये इस तरीके से हो गया है। तो अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोसेस में। एक कढ़ाई में मैंने आधा छोटा चम्मच के लगभग घी लिया है। तो हम अपने जो ड्राई फ्रूट्स हैं उनको रोस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने बादाम और काजू कट कर लिए थे। तो आप ड्राई फ्रूट्स आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से ले सकते हैं। तो बस इनको कुछ सेकंड के लिए भूनेंगे, ज़्यादा रोस्ट नहीं करेंगे। लो फ्लेम पर इनको रोस्ट करेंगे कुछ सेकंड के लिए, क्योंकि ऑलरेडी जल्दी से फ्राई हो जाते हैं। तो ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, तो इनको निकाल लेंगे। अब हम सेम कढ़ाई में दूध ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने फुल क्रीम दूध लिया है। तो अगर आपके पास में उबला हुआ दूध है तो अच्छी बात है, तो आप नहीं भी है तो आप कच्चा वाला दूध भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन दूध फुल क्रीम होना चाहिए। उससे क्या होता है कि जो हमारी खीर है बहुत बढ़िया गाढ़ी और मेवे जैसे बनती है, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो हो सके तो फुल क्रीम ही इस्तेमाल कीजिए और हाई फ्लेम पर इसको अच्छे तरीके से हम चलाते रहेंगे एक उबाल आने तक। और ये देखिए एक उबाल आ गया है, हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और लो फ्लेम पर अब हम ऐड करेंगे बढ़िया से फ्लेवर के लिए एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर और बढ़िया से कलर के लिए थोड़ी सी मैंने मतलब पाँच से छः केसर के जो धागे हैं वो ऐड किए हैं। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। तो बस इनको अच्छी तरीके से मिला देंगे जिससे इसका फ्लेवर दूध में अच्छे से आ जाए। और अब हमने जो चावल भिगो के रखे हुए थे वो डाल देंगे। गैस का फ्लेम अभी आप लो ही रखें। चावल डालने के बाद आप गैस का फ्लेम हाई कर सकते हैं। मीडियम हाई फ्लेम पर इसको चलाएंगे जब तक कि इसमें एक उबाल ना आ जाए, और एक उबाल आ जाएगा गैस का फ्लेम लो कर देंगे और लो फ्लेम पर इसको ढक कर हम 15 से 20 मिनट तक पका लेंगे। तो एक लीटर दूध के लगभग मैंने लिया है, आप अपने हिसाब से दूध को कम ज़्यादा कर सकते हैं क्वांटिटी को। तो अब हम इसको ढक देंगे और आप बीच बीच में इसको चेक कर सकते हैं कि चावल कितना पका है। तो अब हम इसको 15 मिनट तक बढ़िया तरीके से कुक होने देंगे। और ये बहुत आसान सी रेसिपी है, 15 मिनट में बनकर तैयार हो जाती है और सारी मिठाइयाँ इसके आगे फेल हैं। तो ये देखिए 15 मिनट हो गए हैं, कितना बढ़िया टेक्सचर आ गया है, कलर भी बहुत प्यारा आ गया है। तो गैस का फ्लेम अभी हमने लो ही रखा है। तो अब हम इसमें शुगर ऐड कर देंगे।
तो यहाँ पर लगभग मैंने एक चौथाई कप राइस लिया था तो आधा कप मैंने यहाँ पर शुगर ऐड किया है। शक्कर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और साथ ही मैं ऐड कर दूंगी जो ड्राई फ्रूट्स हमने रोस्ट करके रखे हुए थे, इन सबको अच्छे से मिला देंगे। लो फ्लेम पर पाँच मिनट तक इसको और अच्छे से पकने देंगे, जिससे कि जो शक्कर है अच्छे तरीके से मेल्ट हो जाए और तैयार हो गई है हमारी बढ़िया बढ़िया मीठी सी खीर Rakhshabandhan Special. तो आप भी इसको जल्दी से बना डालिए और खाने का टेस्ट को दोगुना कर डालिए। तो देखा आपने कितने कम समय में कितनी बढ़िया सी खीर हमारी तैयार हो गई। इसके आगे तो सारी मिठाइयाँ फेल हैं। तो बस आपको अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much and happy Rakshabandhan.